Class 10th का मैथ्स का चैप्टर नंबर 4 जिसका नाम है QuadraticEquations, इस चैप्टर के Exercise 4.4 के question number 3 को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Exercise 4.4 का question number 3 सॉल्व करते हैं। Is it possible to design a rectangular mango grove whose length is twice its breadth and the area is 800 meter square? If so, find its length and breadth. देखो इस क्वेश्चन में आपसे ये पूछा जा रहा है, सबसे पहले तो ये लिख देना इज इट पॉसिबल, फिर आगे कंडीशन दे रखी है। जब भी किसी क्वेश्चन के अंदर ऐसे लिखा हो ना इज इट पॉसिबल, तो जो भी कंडीशन दे रखी होती है उस कंडीशन को यूज करके जब आप Quadratic Equation बनाओगे ना, तो पहले आपने चेक करना है कि Quadratic Equation के जो रूट्स है ना वो किस तरह के हैं। मतलब b square minus four a c discriminant की आपने पहले वैल्यू निकालनी है Quadratic Equation बनाने के बाद। अगर b square minus four a c की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो हो तो पॉसिबल होता है। अगर b square minus four a c की वैल्यू जीरो के इक्वल हो तो भी पॉसिबल होता है। लेकिन अगर b square minus four a c की वैल्यू लेस देन जीरो आ जाए तो इसका मतलब है कि जो Quadratic Equation है ना उसके रियल रूट्स नहीं है, तो उस केस के अंदर पॉसिबल नहीं होता। जिस भी क्वेश्चन में ऐसे पूछा जाए ना इज इट पॉसिबल, फिर आगे कंडीशंस दे रखी हो, तो कंडीशंस को के हिसाब से जब आप Quadratic Equation बनाओगे ना तो पहले आपने रूट्स के नेचर के बारे में चेक कर लेना है। चेक करके पहले बताना है कि ये पॉसिबल है भी या नहीं। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स क्वेश्चन तो सॉल्व कर देते हैं, इस पार्ट का आंसर नहीं लिखते कि ये पॉसिबल था या नहीं था, वो सीधा आंसर निकाल देते हैं। तो अगर ये पॉसिबल नहीं था, था या नहीं था वो बताना होता है, उसके अलग से मार्क्स होते हैं। चलो क्वेश्चन में ये बोला हुआ है कि हमने डिजाइन करना है एक rectangular mango grove, आम का बाग बनाना है, और कंडीशन ये है length is twice its breadth, जो लेंथ है वो ब्रेड्थ का 2 टाइम्स है, और साथ में एरिया भी दे रखा है, एरिया 800 मीटर स्क्वायर है, और लेंथ और ब्रेड्थ की हमने एग्जैक्ट वैल्यू निकालनी है। क्वेश्चन क्लियर हो गया। हमने एक rectangular mango grove बनाना है, रेक्टेंगल की शेप में एक आम का बाग बनाना है। लेंथ और ब्रेड्थ के बीच में कंडीशन ये दे रखी है, एक और इंफॉर्मेशन दे रखी है, एरिया की वैल्यू डायरेक्टली दे रखी है। चलो सॉल्व करते हैं। Let breadth of the rectangular mango grove be x. Rectangular mango grove की जो ब्रेड्थ है ना वो हमने x मान लिया है, तो ब्रेड्थ हमारी x मीटर होगी। अब हमें क्वेश्चन में ये दे रखा था, ये देखो length is twice its breadth, length का लेंथ इज का मतलब इज इक्वल टू, ट्वाइस का मतलब है कि 2 से मल्टीप्लाई करना है, 2 टाइम्स द ब्रेड्थ। ब्रेड्थ को हमने x माना हुआ है तो ब्रेड्थ की जगह पे x लिख दिया तो लेंथ की वैल्यू 2x आ जाती है। इसलिए पहले हमने ब्रेड्थ लिखा था, यहाँ पे जो ब्रेड्थ था ना उससे हमने x मान लिया, और क्वेश्चन में जो कंडीशन दे रखी है उसके हिसाब से फिर जो लेंथ है वो 2x हो जाएगा। यहां तक क्लियर।
अब क्वेश्चन में आपको एरिया भी तो दे रखा था, एरिया का फॉर्मूला होता है length into breadth. Rectangular mango grove है ना, ये देखो रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगल का एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ। एरिया 800 है, वो क्वेश्चन में डायरेक्टली दे रखा है, ये देखो एरिया 800 है, तो एरिया की जगह पे 800 पुट किया। लेंथ 2x है और ब्रेड्थ हमने x मानी थी, तो लेंथ की जगह पे 2x लिखना है और ब्रेड्थ की जगह पे ये x लिखना है। ये x को x से मल्टीप्लाई करोगे 2x स्क्वायर बन जाएगा। इस 800 को इस तरफ ले आओ तो माइनस का 800 हो जाएगा, इज इक्वल टू जीरो। इस तरफ लगाओ या उस तरफ लगाओ उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो टू एक्स स्क्वायर माइनस एक hundred is equal to zero, ये हमारी QuadraticEquations बन गई है। ये जो इक्वेशन है ना, ये QuadraticEquation ही है। ये देखो स्क्वायर वाले टर्म है ना, अगर एक्स स्क्वायर वाली टर्म है इक्वेशन में तो उसे QuadraticEquation ही बोलेंगे। यहाँ पे एक्स वाले टर्म तो है नहीं तो कोई बात नहीं, एक्स वाली टर्म अगर नहीं हो तो भी चलेगा, कांस्टेंट टर्म ना हो तो भी चलेगा, लेकिन जो स्क्वायर वाली टर्म है वो होनी चाहिए। ऐसा होने से फिर ये QuadraticEquation बन जाती है। आगे चलते हैं, ये लिखा हुआ था ना इज इट पॉसिबल, तो पहले तो इसका आंसर निकालेंगे। ये हमारी QuadraticEquation थी टू एक्स स्क्वायर माइनस एक hundred is equal to zero. ध्यान से देखो यहाँ पे टू है और यहाँ पे एक हंड्रेड है, ये नंबर्स टू से डिवाइड होते हैं, तो हम पूरी इक्वेशन को टू से डिवाइड कर देंगे। जब भी इक्वेशन किसी नंबर से डिवाइड हो रही हो ना तो डिवाइड कर देना चाहिए। डिवाइड करने से नंबर्स छोटे हो जाते हैं और छोटे नंबर्स में कैलकुलेशन करना आसान काम होता है। तो टू से डिवाइड करने पे ये x square minus four hundred is equal to zero रह गया। देखो यहाँ पे स्क्वायर वाली टर्म है, एक्स वाली टर्म नहीं है, कांस्टेंट टर्म है। एक्स वाली टर्म नहीं थी ना, तुमने यहाँ पे प्लस जीरो एक्स लिख दिया ताकि स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर आ जाए। देखो x square plus zero x minus four hundred is equal to zero. अब तीनों टर्म्स आ गई हैं, एक्स स्क्वायर वाली टर्म भी है, एक्स वाली टर्म भी है और कांस्टेंट टर्म भी है। ये जो जीरो एक्स है, जीरो से किसी को भी मल्टीप्लाई करो रिजल्ट तो जीरो ही होता है, और जीरो को प्लस करने से इक्वेशन के ऊपर कोई फर्क थोड़ी पड़ेगा, तो आप ऐसे प्लस जीरो एक्स लिख सकते हो। अब ए बी और सी की वैल्यूज लिख लेते हैं। एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, एक्स स्क्वायर के आगे जो नंबर होता है वो ए की वैल्यू होती है। यहाँ पे एक्स स्क्वायर के आगे तो कोई नहीं है, तो इस जिसका कोई नहीं होता उसका वन होता है, तो ए की वैल्यू वन है। एक्स का कोफिशिएंट वो बी की वैल्यू होती है, तो ये एक्स के आगे जीरो है ना, तो ये बी की वैल्यू जीरो है, और ये जो कांस्टेंट टर्म है ये सी की वैल्यू होती है, तो सी की वैल्यू माइनस फोर हंड्रेड है। क्लियर हो गया, ए बी और सी की वैल्यूज आ गई। अब निकालते हैं डी की वैल्यू, डिस्क्रिमिनेंट निकालते हैं। अब इसका फॉर्मूला होता है b square minus four a c. B की जगह पे जीरो पुट करना है, ए की जगह पे वन पुट करना है और सी की जगह पे माइनस फोर हंड्रेड पुट करना है। तो ये बी, ए और सी की रिस्पेक्टिव वैल्यूज पुट कर दी है। जीरो का स्क्वायर जीरो ही होता है और इन सबको मल्टीप्लाई करके सिक्स हंड्रेड आ जाता है। तो डी की वैल्यू सिक्स हंड्रेड आ रही है। डी की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है ना, अगर ग्रेटर देन जीरो हो तो पॉसिबल होता है, इक्वल टू जीरो हो तो भी पॉसिबल होता है। ये डी की वैल्यू लेस देन जीरो नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे तो अच्छी खासी वैल्यू आ रही है सिक्सटीन हंड्रेड। तो अगले स्टेप में आप लिखोगे Since d is greater than zero so given equation has real roots. क्योंकि d की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है तो इस इक्वेशन के रियल रूट्स होंगे, और रियल रूट्स हैं तो इसका मतलब है कि जो भी कंडीशन दे रखी थी ना, ये कंडीशन पॉसिबल है। तो अगले स्टेप में हमने ये भी लिख दिया, it is possible to design rectangular mango grove with given conditions. ये क्वेश्चन के अंदर ये पूछा हुआ था ना, इज इट पॉसिबल। आपने इस बात का ध्यान रखना है, जिन भी क्वेश्चन क्वेश्चंस के अंदर ऐसे पूछ लिया जाता है ना इज इट पॉसिबल, तो उनके अंदर आपने अपने आंसर के अंदर जरूर मेंशन करना है, बताना है कि ये पॉसिबल है या नहीं है। तभी हमने लिख दिया इट इज पॉसिबल। या डी की वैल्यू अगर ग्रेटर देन जीरो आए तो पॉसिबल होता है, इक्वल टू जीरो आती है तो भी पॉसिबल होता, लेस देन जीरो आए ना बस तब नॉट पॉसिबल होता है। तो it is possible to design rectangular mango grove with given conditions. अब एग्जैक्ट वैल्यू भी निकाल देते हैं। ये x square minus four hundred is equal to zero, ये थी ना हमारी इक्वेशन। ये वाली इक्वेशन ना डायरेक्टली ही सॉल्व हो जाएगी, तो हमें ऐसे क्वाड्रेटिक फॉर्मूला को लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये माइनस फोर हंड्रेड को आप इस तरह भेजो, प्लस का फोर हंड्रेड आ जाएगा। यहाँ पे taking square root on both sides, left hand side पे स्क्वायर रूट लेने की वजह से ये स्क्वायर हट गया, सिर्फ एक्स रह गया, और यहाँ पे भी आपने स्क्वायर रूट लेना है। ये फोर हंड्रेड जो है ना एक ट्वेंटी का स्क्वायर होता है, तो अंडर रूट ऑफ फोर हंड्रेड की वैल्यू प्लस माइनस ट्वेंटी होगी। तो एक्स की दो वैल्यूज आ रही हैं, एक्स की वैल्यू या तो प्लस ट्वेंटी होगी या फिर एक्स की वैल्यू माइनस ट्वेंटी होगी। ये वाली जो वैल्यू है ना x is equal to minus twenty, इस वाली वैल्यू को रिजेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि जो ब्रेड्थ है वो कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती। रेक्टेंगल की लेंथ और ब्रेड्थ कभी नेगेटिव नहीं हो सकती है। जितनी भी डिस्टेंसेज होते हैं ना उनकी वैल्यू कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती। तो ये जो x की वैल्यू माइनस ट्वेंटी आई थी, इस वाले केस को हमने रिजेक्ट कर दिया, तो ये वाला ठीक है। X की वैल्यू ट्वेंटी लेनी है, तो ब्रेड्थ हमारी ट्वेंटी है, तो लेंथ टू एक्स था, तो टू इंटू ट्वेंटी वो फोर्टी हो जाएगा। तो लेंथ फोर्टी मीटर और ब्रेड्थ ट्वेंटी मीटर है। This is the answer. Okay.